हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ रेखा और रेखा the indian mom में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सब? I hope बिल्कुल अच्छे। फ्रेंड्स, दिवाली का त्योहार आ रहा है और त्योहारों की शान मिठाई से ही होती है। तो आज हम आपके लेके आए हैं एक नई मिठाई जो बहुत ही आसानी से, बहुत ही कम खर्चे में हम घर पे तैयार कर लेंगे। इसके लिए ना हमें घी चाहिए, ना मावा चाहिए, ना चाशनी चाहिए। तो फ्रेंड्स आइए Diwali special मिठाई बनाना स्टार्ट करते हैं। मिठाई बनाने के लिए सबसे पहले हमने लिए यहाँ पे एक कढ़ाई और कढ़ाई में डाल देंगे हम साढ़े सात सौ एम एल दूध। आप दूध यहाँ पे कैसा भी ले सकते हैं, फुल क्रीम भी ले सकते हैं। ये हमने साढ़े सात सौ एम एल दूध कढ़ाई में डाल दिया है। गैस के फ्लेम को ऑन कर देंगे और दूध को गर्म होने देंगे। दूध को हमने गर्म होने के लिए रख दिया है। अब हम डाल देंगे आधा चम्मच इलायची पाउडर, छोटा आधा चम्मच है। अगर आपको इलायची का फ्लेवर पसंद है तो डालें, वरना स्किप कर दें। हमने यहाँ पे ली है शुगर, थ्री फोर्थ कटोरी है, रेगुलर शुगर है, ये भी हम दूध में डाल देंगे। मैं आपको हमेशा मिठाई बनाते समय बताती हूँ कि मीठा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। सभी चीज़ों को एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और दूध को अब हम बॉईल होने देंगे। हमने लिया है एक पैन और पैन में डाल देंगे हम एक कटोरी और आधा कटोरी मूंगफली के दाने, यानी कि डेढ़ कटोरी मूंगफली के दाने। मूंगफली को अच्छी तरह से रोस्ट कर लेंगे। जब तक मूंगफली में से चटकने की आवाज़ ना आए तब तक हमें मूंगफली को रोस्ट कर लेना है। देखिए मूंगफली को हमने बहुत अच्छी तरह से रोस्ट कर लिया है और मूंगफली पर छिलका भी उतरने लग गया है। अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और मूंगफली को ठंडा होने देंगे। एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहती हूँ, हमने दूध गर्म करने रखा था, वो दूध गर्म हो चुका है, बॉईल हो चुका है। गैस के फ्लेम को धीमे कर देंगे और दूध को बॉईल होने देंगे। मूंगफली को हमने प्लेट में निकाल दिया है और ठंडा होने के लिए साइड में रख देते हैं। अब हमने लिया है उसी कटोरी से एक कटोरी नारियल का बुरादा। अगर आपके पास में नारियल का बुरादा नहीं है तो जो सूखा नारियल आता है उसको आप कट करके पाउडर बना सकते हैं या कद्दूकस भी कर सकते हैं। गैस के फ्लेम को एकदम लो रखेंगे और नारियल के बुरादे को हम पैन में डाल देंगे। दो मिनट के लिए नारियल के बुरादे को भी हम रोस्ट कर लेंगे, इससे फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है। देखिए नारियल का बुरादा भी रोस्ट हो चुका है, दो मिनट हो चुके हैं। ये भी हम अलग एक थाली में निकाल देंगे। अब हमने एक कपड़ा लिया है, कपड़ा कॉटन का है, इसमें मूंगफलियों को डाल देंगे और देखिए इस तरह से हम इसको रगड़ रगड़ करके पोंछ लेंगे। तो इससे क्या होगा कि सारे मूंगफली के जो छिलके हैं वो बहुत आसानी से उतर जाएंगे। सभी मूंगफलियों पर छिलके हमने उतार लिए हैं। देखिए अब हम सारी मूंगफली को एक ग्राइंडिंग जार में डाल लेंगे और हल्का दरदरा इसको पीस लेंगे।
देखिए, मूंगफली को हमने एकदम दरदरा पीस लिया है, बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं पीसना है। अब पिसी हुई मूंगफली को भी हम नारियल के बुरादे वाली थाली में निकाल लेंगे। मूंगफली को हमने थाली में निकाल लिया है। अब हम डाल देंगे दो चम्मच मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर डालना ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है, आपके पास है तो आप डाल लें, वरना स्किप कर दें। मिल्क पाउडर डालने से क्या होता है, जो मावे वाला टेस्ट होता है बिल्कुल वैसा ही टेस्ट Barfi के अंदर आता है। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, मिठाई बनाने के लिए हमारा मिक्स बिल्कुल रेडी है और दूध भी बॉईल हो चुका है। आइए अब फटाफट से मिठाई बना लेते हैं। देखिए, दूध गाढ़ा हो चुका है और दूध को हमने इतना गाढ़ा किया है कि ये सात सौ एम एल से पाँच सौ एम एल ही रह गया है। दूध को अच्छे से बॉईल होने देंगे, गैस की फ्लेम को कम कर देंगे। अब हमने जो मिक्स तैयार किया है मिठाई बनाने के लिए, उसको हम थोड़ा-थोड़ा करके दूध में डाल देंगे। इस तरह से एक-एक चम्मच करके हम मिठाई का जो मिक्स हमने तैयार किया है उसको दूध में डालते जाएंगे और दूध को लगातार इस तरह से मिक्स करते जाएं, नहीं तो लम्स बन जाएंगे और लम्स बनने के बाद में मिठाई हमारी अच्छी नहीं बनेगी। देखिए, थोड़ा-थोड़ा करके हम डाल रहे हैं और इस तरह से लगातार चला रहे हैं। मिठाई के लिए जो हमने मिक्स तैयार किया था वो सारा हमने दूध में मिक्स कर दिया है। देखिए, दूध गाढ़ा होने लग गया है। कुछ देर हम इसको इसी तरह से पकाते रहेंगे, दूध एकदम अच्छे से गाढ़ा हो जाएगा। कढ़ाई के किनारों को लगातार साफ करते रहें, नहीं तो मिठाई किनारों पर चिपक जाएगी।
देखिए कुछ ही मिनटों में हमारा मिक्स कितना गाढ़ा हो गया है। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। अगर आप चाहें तो इस स्टेज पर केसर डाल सकते हैं, कलर डाल सकते हैं, पर हम यहाँ पे केसर या कलर आज कुछ भी नहीं डालेंगे। हम इस मिठाई को इसके ओरिजिनल कलर से ही बनाएंगे। अभी हम इसको कुछ ही सेकंड्स और इसी तरह से पकाते रहेंगे ताकि और ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। जो मिक्स है वो दूध में बहुत अच्छी तरह से फूल चुका है। देखिए जैसे जैसे हम मिठाई को पका रहे हैं वैसे वैसे मिक्स कितना गाढ़ा होता जा रहा है, पर अभी पैन नहीं छोड़ने लगा है। जब तक पैन नहीं छोड़ने लगेगा तब तक हम इसको इसी तरह से पकाते रहेंगे।
देखिए, मिठाई बनाने के लिए मिक्स बिल्कुल रेडी है। ऐसे थोड़ा सा हाथ में लेकर के एक बार चेक कर लेंगे। देखिए, बहुत अच्छे से सेट हो चुका है। इसका मतलब मिठाई के लिए मिक्स बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और मिक्स को थाली में ट्रांसफ़र कर देंगे। अगर आपको ऐसा लगता है कि मिठाई के लिए अभी मिक्स रेडी नहीं है, चिपचिपा है, तो थोड़ा सा इसको इस तरह से और पका लें। हमने यहाँ पे एक छोटे साइज की थाली घी से ग्रीस करके रखी है। तैयार किए हुए मिक्स को हम थाली में डाल देंगे और स्पैचुला की सहायता से इसको इस तरह से फैला देंगे। अगर आपके पास में स्पैचुला नहीं है तो आप कोई भी कटोरी यूज में ले सकते हैं। सब तरफ से एक सा कर दें। देखिए कितनी बढ़िया हमारी मिठाई बनके तैयार हुई है। झटपट से कितनी आसानी से हमने बहुत ही शानदार, कितनी हेल्दी मिठाई तैयार कर ली है। मिठाई को ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद में हम इसके पीसेस कट करेंगे। लगभग एक घंटे के आसपास हमने मिठाई को ठंडा होने के लिए रखा था। मिठाई ठंडी हो चुकी है, अच्छे से सेट भी हो चुकी है। अब हम पीस कट कर लेंगे। आप जैसी शेप चाहें वैसे पीसेस कट कर सकते हैं। देखिए कितनी सॉफ्ट मिठाई बनके तैयार हुई है। देखिए सभी पीसेस हमने कट कर लिए हैं। लुकिंग में कितनी बढ़िया लग रही है, कितनी सॉफ्ट मिठाई बनके तैयार हुई है।
आप इसको अगर ड्राई फ्रूट से चाहें तो ड्राई फ्रूट से गार्निश कर सकते हैं, मूंगफली के दानों से कर सकते हैं, नारियल के बुरादे से कर सकते हैं, गुलाब की सूखी पंखुड़ियों से कर सकते हैं, केसर पिस्ता से कर सकते हैं, या आप इसको प्लेन भी रख सकते हैं। जैसा आपका मन चाहे इस मिठाई को आप अपने हिसाब से डेकोरेट कर सकते हैं। दीपावली स्पेशल मिठाई बिल्कुल रेडी है, लुकिंग में कितनी बढ़िया लग रही है, हमने गार्निश भी कर दी है। तो फ्रेंड्स, आप रेसिपी को ट्राई करें, टेस्ट करें और अपने कमेंट्स हमसे शेयर करें। Thank you, thank you so much. Have a nice day.